लास्ट वीडियो के अंदर में ने उन आट कारों को कवर किया था जिनकी ओन रोड कीमत 5 लाग से लेकर 7 लाग के बीच में आपको देखने को मिल जाएगी उसे वीडियो के ओपर आप लोगों ने काफी अच्छा रिस्पॉंस दिया लेकिन इस वीडियो के अंदर में सिर्फ अच्छी SUV कारों को कवर करूँगा जिनकी कीमत आपको अंडर 10 लाग रुपेस देखने को मिल जाएगी यानि अजर आपको आने वाले समय में एक अच्छी SUV कार लिनी है और आपका बचेट है 10 लाग रुपे के अंदर तो ये वीडियो आप इन तक देख सकते हैं इस वीड वीडियो मैं आगे बढ़ने से पहले एक छोड़ी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा आगे जाकर अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो जरूर इस वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर नए हो तो सब्सक्काइब करके बल नोड़ोफेकिशन कौन जरूर कर ले अगर आप इसके डीजल इंजिन के साथ जाओगे तो वहाँ पर आपको 23 किलोमेटर पर लिटर का माइलेज मिल जाएगा हालाकि ये माइलेज एराई ने क्लेम किया है दस लाग के बजट में आप हुन्डाइ वेन्यू का बेस मोडल पर्चेस कर सकते हो जो की है और इस बेस मोडल के नरब को पेट्रोल इंजिन का आप्शन मिलेगा इस वेरेंट को खरीदने के लिए आपको देने पड़ेंगे 8,93,000 रुपीज ये अन्रोड प्राइज मैंने आपको बताई है अगर आपका बजट 9,000 के आसपा से तो डेफिनेटल आप हुन्डाइ वेन्यू के इस वेरेंट के साथ जार सकते हैं अगर आपका बजट 10,000,000 रुपै से थोड़ा सा ओपर है तो आप हुन्डाइ वेन्यू का सेकेंड बेस मोडल पर्चस कर सकते हो पेट्रोल इंजिन के साथ जो की है इस वेरेंट और इस वेरेंट को पर्चस करने के लिए आपको 10,000,000,000 इस मॉडल की ऑन रोड कीमत 12,16,000 रुपेज तक चली जाती है तो डीजल मॉडल को पर्चेस करने के लिए आपको आपका बजट थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा लेकिन अंडर 10 लाक रुपेज आप हुंड़ा इवन्यू के बेस मॉडल या फिर सेकेंड बेस मॉडल को पर बहुत सरे लोगों ने इस कार को रेंजर ओर जैसा मॉडिफाइड भी किया है उसके बहुत सरी वीडियो आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगे आज के डेट में ब्रेजा के अंदर एक पेट्रोल इंजिन को आप्शन दिया जाता है जिसके देद आपको 19 से लेकर 20 किलोमेटर पर लीटर का माइलेज मिलेगा 10 लाग के अंदर आप ब्रेजा का बेस मॉडल खरीज सकते हो जो कि है एलेकसाई और फिलाल के लिए इस वीरियन के डियूमांट काफ़े ज़दा बढ़ चुकी है अगर आपका बजेट थोड़ा सा जादा है आप अपना बजेट बढ़ा सकते हो तो आप ब्रेजा के वी एकसाई मॉडल के साथ जा सकते हो जो कि है सेकेंड बेस वीरियन और इस सेकेंड बेस मॉडल को पर्चेस करने के लिए यानि खरीदने के लिए आपको 11 लाग रुप हालकि यहाँ पर आपको फैबरिक के सीट्स मिलेंगे डाइश बॉड को काफ़ ज़दा इंप्रूव किया है और आपको ड्राइव कॉलिटी अच्छे कासी देखने को मिल जाएगी तो डेफिनिल आप इसको कंसिडर कर सकते हैं 2023 में थर्ड नमर पर मैंने किया कि सोनेट को रखा हैं जो कि वेन्यू की बहन है और यहाँ पर यह भी कार आपको अच्छी घास से देखने को मिल जाएगी एक जिसने आपर मैं आपको बटाना चाहूंगा हूंगा हुंडाइव वेन्यू के मुकावले किया सोनेट की केमद आपको काफी कम देखने को मिल जाएगी जिन किया सोनेट के इंटरियर में आपको अच्छे कर से फीचर्स देखने को मिल जाएगे लेकिन बहुत जली किया सोनेट का भी फेस्लिप मॉडल इंडियन मार्केट में लांच होने वाला है और कुछ रिपोर्ट में यह भी मेंशन किया गया है कि इसके अंदर सी एंजी किट क आप्शन आज आएगा अगर आपको ज्यादा माइली चाहिए तो आप इसके सी इंजी मोडल के लिए वेड कर सकते हैं इस साल के से केंड हाउप में इसका फेस्लिप मॉडल और इसका सी इंजी मॉडल इंगिन मार्केट में लांच हो जाएगा अगर आपको अभी लेनी है तो आप इसको consider कर सकते हैं, अगर आपको wait करना है, तो आप definitely Kia Sonate के facelift model के लिए wait कर सकते हैं, 10 लाग रुपे के अंदर Kia Sonate का आप base model खरीज सकते हैं, जो की है HTE, इस model के अंदर आपको 1.2 लेटर petrol engine मिलेगा और इस model के on-road कीमत 8,93,000 रुपीज तक चली जाती है, यानि 9 लाग रुपे के अंदर आपको Kia Sonate का base model मिल जाएगा petrol engine के साथ, इसका second base model है HTE के और second base model को खरीदने के लिए आपको 9,80,000 रुपीज देने पड़ेंगे, यानि approximately आपको 10 लाग रुपे के असपास पैसे देने पड़ेंगे, तबी जाकर आपको Kia Sonate का second base model मिलेगा, लेकिन Hyundai Venue के second base model को खरीदने के लिए आपको 10 लाग 32,000 रुपे देने पड़ेंगे, तो यह आपर इस variant के साथ जाते हैं, लेकिन इस model को खरीदने के लिए आपको देने पड़ेंगे 10,88,000 रुपीज, यानि 11,00,000 रुपे के आसपास आपको पैसे देने पड़ेंगे, अगर आपको Kia Sonate का top selling variant purchase करना है, अगर आपका उतना budget नहीं है, अगर आपका budget 9,00,000 रुपे के अंदर तो आप base model खरी सकते हैं, या फिर अगर आपका budget 10,00,000 रुपे के आसपासे तो आप इसके second base model के साथ भी जा सकते हैं, तो यहाँ पर prices आपके सामने है, petrol model के, अगर मैं diesel की बात तो तो diesel model को purchase करने के लिए आपको देने पड़ेंगे 11,14,000 रुपीज, यहाँ पर venue के diesel model की की मत स्टार्ट होती है, 11,14,000 रुपीज से, तो आपको 1,00,000 रुपे का difference देखने को मिल जाएगा, लेकिन इस कार के भी बहुत सरे incident हो चुके है, इंडिया में safety related बहुत सरे issues हैं इस कार के अंदर, अगर आप इन चीज़ों को ignore करते हैं, तो definitely इस कार के साथ आप जा सकते हैं नहीं तो आप Hyundai Venue को भी consider कर सकते हैं, खेर, fourth number पर मैंने Tata Punch को रखा है, और previous वीडियो के अंदर में मैंने Tata Punch को रखा था, लेकिन उस वीडियो के अंदर 7,00,000 का budget था, और यहाँ पर 10,00,000 का budget range है, 10,00,000 रुपे के budget में आप Tata Punch का AMT मोडल के साथ जा सकते हैं, जो कि यह accomplish variant और इस model को खरीदनी के लिए आपको 10,00,000 रुपे दने पड़ेंगे, इस variant के साथ अगर आप जाते हो तो आपको features अच्छे का से मिल जाएंगे, जिन लोग को जाधा features चाहिए, वो लोग definitely इस car को consider कर सकते हैं, इस variant के साथ जा सकते हैं, अगर आप अपना budget बढ़ा सकते हो और आपको चाहिए car connect के technology, यानि आपको अपने smartphone के तुरू car को control करना है, तो आप काजी रंगा edition model purchase कर सकते हैं, आयरे technology के साथ, और काजी रंगा edition model खरीदनी के लिए आपको देने पड़ेंगे 10,37,000 रुपीज, टाटा पंच के top model की on-road की मत 11,6,000 रुपीज तक चली ज selling SUV car है, आज के रेट में टाटा नेक्सन के अंदर आपको एक petrol engine मिल जाएगा, या diesel engine के साथ भी आ जाती है, और इसका EV model electric segment के अंदर काफी जदा देखता है, और जब भी मैं रोड पर जाता हूँ तो मुझे टाटा नेक्सन EV काफी जदा देखती है, most of the cities में आपको टाटा ग्रोपे के अंदर अगर आपको टाटा नेक्सन को पर्चेस करना है, तो आप इसके बेस मोडल को खरीज सकते हैं, जो कि है XM variant और इस XM variant को खरीदने के लिए आपको 9,6,000 रूपीज देने पड़ेंगे, अगर आपका बजट 10 लाग रोपे के थोड़ा सा उपर है, तो आ सकते हैं, जो कि है XM variant और इस XM variant को खरीदने के लिए आपको देने पड़ेंगे 10,20,000 रूपीज, अब यहाबर आप देख सकते हैं, 10 लाग के रेंज में आपको टाटा नेक्सन का सेकेंड बेस मोडल मिल जाएगा, लेकिन उसके अंदर आपको उतने अच्छा कर से फीचर अगर आपका बजेट 11,00,000 रूपए के आस पासे तो आप टाटा नेक्सन के बार में सोच सकते हैं, इसके अलव आप ब्रेजा के बारे में भी सोच सकते हैं, डीजल मोडल अगर आपको पर्चेस करना है टाटा नेक्सन का तो आपको देने पड़ेंगे 12,00,000 रूपई, अ आपको देने पड़ेंगे 12,00,000 रूपई, यहाँ पर आपको किया सोनेट के लिए 1,00,000 रूपई कम देने पड़ेंगे डीजल मोडल के लिए, लेकिन वहाँ पर आपको सेफटी ना कर बराबर मिलने वार है, और टाटा नेक्सन को सेफटी में 5-star रेटिंग्स मिले हैं, खेर 6 नंबर पर, यानि लास्ट नंबर पर मैंने हुंडा के WRV को रखा हैं, जो कि इंडियन मार्केट में ठीक ठाक बिखती है, और इस कार के अंदर आपको एक पेट्रोल और एक डीजल इंजिनिंग को आप्शन मिल जाएगा, यह कार 16 से लेकर 24 किलोमेटर पर लीटर का म तो यह 6 LCV कार उस्ती जो कि आप 2023 में कंसिडर कर सकते हैं, यह वीडियो अपने दोस्तों के साथ और परिवारोल के साथ जरूर शेयर किजिए का जिनको आने वाले कुछ दिनों में एक नई कार लेनी है, उमीद करता हो कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा, वीडियो कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बल नोटिफिकेशन को और ज़रूर कर लेना